आरसीपी को लेकर जदयू में भगदड़ मच गई है। अब उसके बाद से जदयू पार्टी का हर एक बागी नेता जदयू की पोल खोलने में लगा है। आखिर nitish kumar कब तक ऐसे विराजमान रहेंगे बिहार की मुख्यमंत्री की कुर्सी पर, इसका सबसे ज्यादा अब सवाल उठने लगा है। नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक तिवारी और आप देख रहे हैं BOLE BHARAT। बिहार की राजधानी में nitish kumar एक ध्रुव ध्रुव बनकर रह गए हैं, एक केंद्र बनकर रह गए हैं। nitish kumar के इर्द गिर्द ही बिहार की राजनीति घूमती रहती है, लेकिन अब खुद nitish kumar के ऊपर ही तलवार लटकती नजर आ रही है। nitish kumar माना ऐसा जा रहा है कि खुद अपनी अब फजीहत कराने में लगे हैं, क्योंकि उनकी पार्टी में अभी दो फाड़ है और दोनों में ताबड़तोड़ अपने अपनी बयानबाजियां शुरू है। आरसीपी सिंह को पत्र लिख करके कई खुलासे किए गए तो आरसीपी सिंह ने इस्तीफा दे दिया। सीएम नीतीश से लेकर पार्टी के अंदरूनी मामले को सामने आए और उन्होंने साफ-साफ तौर पर दो टूक में nitish kumar को समझा दिया। उसके बाद से nitish kumar के बागी नेता और जदयू के पूर्व प्रवक्ता डॉक्टर ajay alok अब ट्विटर के माध्यम से अपनी ही पार्टी पर हमला बोलते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि आपको बता दें कि डॉक्टर ajay alok अब जदयू के नहीं रहे, पूर्व जदयू के नेता हो गए हैं, लेकिन फिर भी उनकी बातों का इतना अहमियत तो जरूर है जिससे राजनीति गर्मा जाएगी। पहले देखिए किस प्रकार से डॉक्टर ajay alok ने ट्वीट करते हुए क्या कुछ लिखा है। क्या संयोग है और अब अजब का प्रयोग है। पेट भर के गालियां देके और पेट में कितने दांत हैं ये बता के राष्ट्रीय अध्यक्ष दो दो बार धोखा देके खुद को सीएम बना के चुनाव लड़ने वाले अध्यक्ष संसदीय बोर्ड, ये काम सिर्फ एक ही विराला पार्टी कर सकती है जिसका नायाब नेता को सब भूलने की आदत है। पिछले 12 साल से पीएम बनने की आशा में बिहार का सत्यानाश करने वाले महान व्यक्ति आदमी अपनी छाया को काटने चला है। सोचिए आप लोग, आपका क्या होगा। इसके बाद इनका आखिरी ट्वीट है, पीएम की नीति आयोग की बैठक में नहीं जाएंगे क्योंकि कोरोना से अभी-अभी निकले हैं नाश कुमार, लेकिन समारोह में जाएंगे, संसदों की बैठक करेंगे। अरे खुल के गाइए लालू जी के शब्दों में, पलटने का मौसम आ गया। बिहार की सत्ता में बने रहना इनका एक एक दिन बिहार को एक एक साल पीछे ले जा रहा है। nitish kumar को अब नाश कुमार बताने में उन्हीं के दल के पूर्व नेता जो बागी हो गए हैं लगे हुए हैं। nitish kumar जिन्हें विकास पुरुष के नाम से कभी जाना जाता है, विकास पुरुष बताने में यही नेता बढ़ चढ़कर भागीदारी निभाते थे, लेकिन आज बात इतनी बिगड़ गई है कि nitish kumar को अब नाश कुमार बताया जा रहा है और बिहार अब इससे तराही तराही करने लगा है। हालांकि nitish kumar को लेकर के आ, जिस प्रकार की बयानबाजियां आरसीपी सिंह ने की उसकी उम्मीद तो किसी की नहीं थी। आरसीपी सिंह ने एक एक साफ साफ लहजे में बता दिया कि सात जन्मों में ये प्रधानमंत्री नहीं बन सकते। उम्मीदों पर तो पानी फेर ही दिया है, साथ ही साथ अपने लिए मुखालफत भी मोल लिया है। हालांकि अब इससे ज़्यादा बुरा आरसीपी सिंह का हो भी नहीं सकता, जितनी फजीहत आज की तारीख में आरसीपी सिंह की हो रही है। देखना है आगे आने वाले दिनों में आरसीपी सिंह को लेकर के क्या कुछ कहा जाएगा, क्या कुछ सुनने को मिलेगा। आज शाम चार बजे जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह की प्रेस कॉन्फ्रेंस है और उसमें सारी बातों का जवाब होगा, काउंटर अटैक भी देखने को मिलेगा और जो कुछ भी होगा हम सब कुछ आपको लाइव दिखाएंगे अपने चैनल पर। बने रहिए आप हमारे साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।